प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।
एक अगस्त मंगलवार पहला पाठ निर्गमन ग्रंथ अध्याय तैंतीस पद संख्याएँ सात से ग्यारह अध्याय चौंतीस पद संख्याएँ पाँच से नौ अट्ठाईस। मूसा ने तंबू को उठवाकर शिविर के बाहर कुछ दूरी पर खड़ा कर दिया और उसका नाम दर्शन कक्ष रखा। यदि कोई प्रभु से परामर्श लेना चाहता था तो वह शिविर के बाहर उस दर्शन कक्ष के पास चला जाता था। जब मूसा उस तंबू की ओर जाता था तो सब लोग अपने अपने तंबू के द्वार पर खड़े हो जाते और मूसा को तब तक देखते रहते थे जब तक वह तंबू में प्रवेश न करे। मूसा के प्रवेश करते ही बादल का खंभा उतरकर तंबू के द्वार पर खड़ा हो जाया करता था। तब प्रभु मूसा से बातें करता था। तंबू के द्वार पर बादल का खंभा खड़ा देखकर सभी लोग तुरंत अपने अपने तंबू के द्वार पर से उसे दंडवत किया करते थे। जिस तरह एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति से बात करता है, उसी तरह प्रभु मूसा के आमने सामने प्रकट होकर उससे बात करता रहता था। जब मूसा शिविर में लौटता तो उसका सहायक नून का पुत्र येशुआ नामक नवयुवक तंबू में रह जाता था। मूसा ने प्रभु का नाम लिया और प्रभु ने उसके सामने से निकलकर कहा, प्रभु प्रभु एक करुणामय तथा दयालु ईश्वर है। वह देर से क्रोध करता और अनुकंपा तथा सत प्रतिज्ञता का धनी है। वह हजार पीढ़ियों तक अपनी कृपा बनाए रखता और बुराई, अपराध और पाप क्षमा करता है। मूसा ने तुरंत दंडवत कर उसकी आराधना की और कहा, हे प्रभु, यदि मुझ पर तेरी कृपा दृष्टि है तो मेरा प्रभु हमारे साथ चले। ये लोग हठधर्मी तो हैं, किंतु तू हमारे अपराध तथा पाप क्षमा कर दे और हमें अपनी निजी प्रजा बना ले। मूसा वहाँ चालीस दिन और चालीस रात प्रभु के साथ रहा। उसने न तो रोटी खाई और न पानी पिया। उसने विधान के शब्द अर्थात दस नियम पाटियों पर अंकित किए। यह प्रभु की वाणी है।
संत मत्ती के अनुसार पवित्र सुसमाचार अध्याय तेरह वाक्य संख्या छत्तीस से लेकर तैतालीस तक। यीशु लोगों को विदा कर घर लौटे। उनके शिष्यों ने उनके पास आकर कहा, खेत में जंगली बीज का दृष्टांत हमें समझा दीजिए। यीशु ने उन्हें उत्तर दिया, अच्छा बीज बोने वाला मानव पुत्र है, खेत संसार है, अच्छा बीज राज्य की प्रजा है, जंगली बीज दुष्ट आत्मा की प्रजा है, बोने वाला बैरी शैतान है, कटनी संसार का अंत है, लुनने वाले स्वर्गदूत हैं। जिस तरह लोग जंगली बीज बटोर कर आग में जला देते हैं, वैसे ही संसार के अंत में होगा। मानवपुत्र अपने स्वर्गदूतों को भेजेगा और वे उसके राज्य से सब बाधाओं और कुकर्मियों को बटोर कर आग के कुंड में झोंक देंगे। वहां वे लोग रोएंगे और दांत पीसते रहेंगे। तब धर्मी अपने पिता के राज्य में सूर्य की तरह चमकेंगे। जिसके सुनने के कान हो वह सुन ले। यह प्रभु का पवित्र सुसमाचार है। ख्रिस्त प्रभु की जय। यीशु में मेरे प्रिय भाई और बहनों, ईश्वर अपने विधान में कहते हैं, तुम मेरी प्रजा होगे और मैं तुम्हारा ईश्वर होऊंगा। ईश्वर अपने विधान में यह प्रतिज्ञा करते हैं और इस प्रतिज्ञा के अंतर्गत कुछ व्यवहारिक परिणाम है। हम दूसरे शब्दों में कह सकते हैं कि जब ईश्वर अपने लोगों के सामने अपने विधान को प्रकट करते हैं तो मूलतः तीन तरह की बातों को अपने लोगों के सामने रखते हैं। पहली बात है कि ईश्वर अपनी प्रजा के बीच उपस्थित होंगे। दूसरी बात है कि ईश्वर का एक सेवक होगा, जिसे संभवतः हम लोग याजक वर्ग को बताते हैं, जो लोग पुरोहित हैं, जो लोग लोगों के लिए मध्यस्थता का काम करते हैं, ईश्वर और लोगों के बीच मध्यस्थता का काम करते हैं, लोगों के लिए बलिदान अर्पित करते हैं। और तीसरा महत्वपूर्ण बात है कि लोगों को ईश्वर का सेवा करना है, अपने आप को सेवा कार्य में समर्पित करना है। आज का पहला पाठ निर्गमन ग्रंथ से लिया गया है और इस पाठ में हम देखते हैं कि ईश्वर अपने विधान को भली भांति पूर्ण करता है।
इसका अर्थ क्या है कि जैसे ही लोग यात्रा करते करते सिनाई पर्वत के नीचे अपने शिविर को लगाते हैं, ईश्वर मूसा से बातचीत करता है, वह अपनी प्रतिज्ञा को पूरा करता है। और इस तरह से हम देखते हैं कि लोगों के बीच ईश्वर की अपनी उपस्थिति होती है। हम वचन में पढ़ते हैं, मूसा ने प्रभु का नाम लिया और प्रभु ने उसके सामने से निकलकर कहा, प्रभु एक करुणामय तथा कृपालु ईश्वर है। वह देर से क्रोध करता और अनुकंपा तथा सत्य प्रतिज्ञता का धनी है। वह हजार पीढ़ियों तक अपनी कृपा बनाए रखता और बुराई, अपराध और पाप क्षमा करता है। हम देखते हैं कि जब लोग प्रभु के लिए, प्रभु के मंजूषा के लिए तंबू बनाते हैं और उस तंबू में ईश्वर स्वयं को उपस्थित कर मूसा से बातचीत करता है, वार्तालाप करता है। इसका तात्पर्य क्या है? हम देखते हैं कि जैसे ही मूसा तंबू में प्रवेश करने के लिए जाता है, लोग अपने अपने तंबू के बाहर खड़े होकर मूसा को देखते हैं। और जैसे ही मूसा तंबू के अंदर चला जाता है तो ईश्वर की उपस्थिति दर्शाने के लिए एक बादल का खंभा तंबू के पास आकर रुक जाता है। तब सभी लोग उसे दंडवत करते हैं। तो हम यहाँ देखते हैं कि ईश्वरीय विधान की तीनों विधाएँ पूरी होती हैं। ईश्वर अपने लोगों के बीच उपस्थित हो जाता है और ईश्वर एक सेवक के द्वारा अपने शब्दों को लोगों के सामने रखता है और इस तरह से लोग प्रभु के सेवा कार्य के लिए अपने आप को समर्पित करते हैं। लोगों का दंडवत करना प्रभु के सेवा कार्य के लिए समर्पण का एक निशानी बन जाता है। और इसके साथ ही साथ यहाँ पर हम देखते हैं, ईश्वर ना केवल अपने विधान को स्थापित करता है, बल्कि अपने सच्चे स्वरूप को मूसा नबी के सामने प्रकट करता है कि वह सत्य प्रतिज्ञा है, वह दयालु है, वह कभी ना क्रोध करने वाला ईश्वर है। और जैसे ही ईश्वर अपने सच्चे स्वरूप को मूसा नबी के सामने रखता है, मूसा नबी ईश्वर को न्योता देता है, प्रार्थना करता है कि वह इस पीढ़ी के साथ में रह जाए, क्योंकि अब तक मूसा नबी को ज्ञात हो गया था कि ये सारे लोग बहुत कमजोर हैं। जो लोग ईश्वर की योजना के विरुद्ध कुड़कुड़ाते हैं तो उनके लिए ईश्वर से निवेदन करता है कि वह अपने लोगों के साथ हो जाए। हम वचन में पढ़ते हैं, मूसा ने तुरंत दंडवत कर उसकी आराधना की और कहा, हे प्रभु, यदि मुझ पर तेरी कृपा दृष्टि है तो मेरा प्रभु मेरे साथ चले। ये लोग हठधर्मी तो हैं, किंतु तू हमारे अपराध तथा पाप क्षमा कर दे और हमें अपनी निजी प्रजा बना ले। और इस तरह से हम देखते हैं कि मूसा ईश्वर के एक सेवक के रूप में प्रभु के लिए प्रार्थनाएँ अर्पित करता है, अपने लोगों के लिए प्रभु के सामने प्रार्थनाएँ अर्पित करता है और 40 दिन तक वह प्रभु की सेवा में लग जाता है, प्रार्थना में लग जाता है। और इसी बीच ईश्वर का विधान मूसा नबी को दिया जाता है। यीशु में मेरे प्रिय भाई और बहनों, हम बहुत बार अपने जीवन में ईश्वरीय योजना को समझने के लिए प्रार्थना के लिए जाते हैं, विनती उपवास के लिए जाते हैं, Retreat के लिए जाते हैं, सत्संग के लिए जाते हैं। और यह एक अच्छा अवसर होता है जहां पर प्रभु हमारे बीच में उपस्थित होकर हमारी वास्तविकता को हमारे सामने रख देते हैं और इस तरह से हम ईश्वर से बातचीत करते हैं और बातचीत के माध्यम के द्वारा हमारे जीवन में परिवर्तन आ जाता है। जैसे ही ईश्वर मूसा नबी से बातचीत करता है, मूसा जान जाता है कि ईश्वर का होना उसके लिए बहुत आवश्यक है और उसी आवश्यकता को वह ईश्वर के सामने रखता है, अपनी दुहाई देते हुए कि वह अपनी प्रजा का साथ दे, उनके बीच में हमेशा वास करे। हम संत यूहन्ना के सुसमाचार अध्याय 1 वाक्य संख्या 14 में पढ़ते हैं, जहां पर वचन कहता है, शब्द ने शरीर धारण कर हमारे बीच वास किया। ईश्वर हमारे बीच में निवास करना चाहता है, वह हमारे बीच में रहना चाहता है। हम निर्गमन ग्रंथ के अध्याय 25 वाक्य संख्या 8 में पढ़ते हैं, जहां पर ईश्वर अपने लोगों से आग्रह करते हैं कि उनके लिए एक तंबू बनाया जाए ताकि वह आकर उसमें वास करेगा। हम वचन में पढ़ते हैं, लोग मेरे लिए एक पवित्र स्थान बनाएँ और मैं उनके बीच निवास करूंगा। हम संत यूहन्ना के सुसमाचार अध्याय 1 वाक्य संख्या 14 में पढ़ते हैं, जहां पर वचन कहता है, शब्द ने शरीर धारण कर हमारे बीच वास किया। वही ईश्वर हम प्रत्येक के जीवन में वास करता है। आज वही ईश्वर हमारी कलीसिया में वास करता है। आज वही ईश्वर हमारे परिवार में वास करता है। हमें चाहिए कि हम उसकी उपस्थिति का अनुभव करें, दंडवत करते हुए उसके सेवा कार्य के लिए अपने आप को समर्पित करें और वही ईश्वर हमें अपने जीवन को आगे बढ़ाने का मार्ग बताएगा।
और ईश्वर की कृपालुता को महसूस करने का एक माध्यम बनेगा। आज का सुसमाचार संत मत्ती रचित सुसमाचार से लिया गया है। इस सुसमाचार में प्रभु यीशु बीज बोने वाले दृष्टांत की व्याख्या करते हैं और अपने शिष्यों को जवाब देते हुए कहते हैं, अच्छा बीज बोने वाला मानव पुत्र है, खेत संसार है, अच्छा बीज राज्य की प्रजा है, जंगली बीज दुष्ट आत्मा की प्रजा है, बोने वाला बैरी शैतान है, कटनी संसार का अंत है, लुनने वाले स्वर्गदूत हैं। हम देखते हैं कि जब बोने वाला मानव पुत्र है तो अच्छा बीज ही बोएगा और अच्छी बीज हम सभी लोग हैं। हम उत्पत्ति ग्रंथ में पढ़ते हैं, जब ईश्वर ने सारे सृष्टि को बनाया, वचन कहता है जब ईश्वर ने अपने सृष्टि किए हुए चीज़ों को देखा, वस्तुओं को देखा, पेड़ पौधों को देखा, तो उन्हें अच्छा लगा। इसका तात्पर्य क्या है कि जब ईश्वर ने हम सभी को बनाया, हम सभी कोई अच्छे थे, लेकिन सांसारिक प्रभाव के कारण में हमारे व्यवहार, हमारी मानसिकता, हमारे चाल चलन में परिवर्तन आ जाता है। एक नकारात्मक चीज हमारे जीवन में उभर कर आ जाता है और वही दुष्ट आत्मा का प्रभाव है। और जैसे ही हम उसके प्रभाव में आ जाते हैं, हमारे जीवन में गलत फल उत्पन्न होने लग जाता है। हम अच्छे बीज होते हुए भी अच्छा फल उत्पन्न नहीं कर सकते हैं। प्रभु स्वयं कहते हैं, कोई भी बुरा पेड़ अच्छा फल नहीं दे सकता है और ना अच्छा पेड़ कभी भी बुरा फल दे सकता है। हम, हमें चाहिए कि हम सदैव एक अच्छा बीज बने, एक अच्छा पेड़ बने, ताकि हम अच्छा फल उत्पन्न कर सकें। और सांसारिकता के प्रभाव से हमें बचे रहने की आवश्यकता है। हम संत पेत्रुस के पहले पत्र अध्याय 5 वाक्य संख्या 8 में पढ़ते हैं, जहां पर पेत्रुस कहते हैं, आप संयम रहें और जागते रहें, आपका शत्रु दहाड़ते हुए सिंह की तरह विचरता है कि किसे फाड़ खाए। हमें सांसारिकता से बचे रहने के लिए संत पेत्रुस यहाँ पर दो मार्ग बताते हैं। एक बात है संयम रखने का। संत पौलुस सांसारिक प्रभाव से बचे रहने के लिए हमें दो मार्ग बताते हैं। पहला मार्ग है संयम का मार्ग। जब भी हम अपने व्यवहारिक जीवन में संयमता को लेकर आते हैं, संयम से आवेशित होकर अपने जीवन को बिताते हैं, तो हम उसके प्रभाव से दूर हो जाते हैं। दूसरी बात है, हमें जागते रहना है।
जब भी हम सतर्क रहते हैं, आने वाले चुनौतियों का सामना करने के लिए सतर्क हो जाते हैं, तैयार हो जाते हैं, तो हम सांसारिक प्रभाव से दूर हो जाते हैं। हमें संसार अपनी ओर आकर्षित करने में असमर्थ हो जाएगा और इस तरह से प्रभु के सानिध्य में रहते हुए हम उसका उचित फल उत्पन्न करेंगे। हम स्तोत्र अध्याय 102 में पढ़ते हैं, जहां पर वचन कहता है, पूर्व पश्चिम से जितना दूर है प्रभु हमारे पापों को हमसे उतना ही दूर कर देता है। पिता जिस तरह से अपने पुत्रों पर दया करता है, प्रभु उसी तरह अपने भक्तों पर दया करता है। हमें जरूरत है प्रभु के कृपावान को, प्रभु के दयालु स्वभाव को, प्रभु के प्रेमी स्वभाव को महसूस करके उनके सानिध्य में आने का और स्तोत्रकार की भांति अपने विश्वास को प्रभु में प्रकट करने के लिए। आइए हम प्रार्थना करें कि प्रभु से बल पाकर हम प्रभु के एक अच्छे सेवक बन पाएं और प्रभु के सेवा कार्य करते हुए उसका उचित फल उत्पन्न कर सकें। हे सर्वशक्तिमान पिता परमेश्वर, हम धन्यवाद देते हैं आज के सुंदर दिन के लिए, तुझसे मिले हुए हर एक वरदानों के लिए प्रभु धन्यवाद देते हैं। धन्यवाद प्रभु आज के इस पवित्र वचन के लिए जो हमें अनुग्रह से भर रहा है। प्रभु हमें बल दे कि हम तेरे प्रेम में स्वभाव को पहचान सकें। जिस तरह से मूसा ने तेरे प्रेमी स्वरूप को पहचान कर दंडवत करते हुए तुझे स्वीकार किया और अपने साथ और प्रजा का साथ देने के लिए आमंत्रित करता है, प्रभु ठीक वैसा ही जब भी हम प्रार्थना करें, सामुदायिक प्रार्थना में भाग लें, प्रभु हम तेरे प्रेमी स्वभाव को, तेरी दयालुता को महसूस करने में समर्थ हो पाएं और तेरे सानिध्य में अपने आप को लगातार लेकर आएं। प्रभु हमें बल दे कि हम एक अच्छा बीज बनते हुए अच्छा फल उत्पन्न करने में समर्थ हो पाएं। सांसारिकता के प्रभाव से हमें दूर कर दे प्रभु। आज के वचन को सुनने वाले हर एक लोगों के जीवन को तू अपने आशीष से भर दे प्रभु। उनके जीवन में जो भी दुख तकलीफ है उनमें तू उनका साथ दे प्रभु, ताकि वे तेरी उपस्थिति में रहते हुए दिन रात तेरी महिमा के लिए अपने जीवन को आगे बढ़ा सके। हम ये प्रार्थना करते हैं हमारे प्रभु ख्रिस्त के द्वारा, आमीन।
प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।